Hello and welcome everyone, मेरा नाम है अंकित मिश्रा और आप देख रहे हैं आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक एक एक और एल्गी के बारे में जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर तरीके के एग्जाम में पूछा जाता है। ग्रेजुएशन के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टीजीटी पीजीटी जैसे एग्जाम में भी ये क्वेश्चंस इनसे आ सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं brownalgae के बारे में और ये brownalga कोई और नहीं, ये है फ्यूकस। फ्यूकस की अगर हम बात करें तो ये काफ़ी एडवांस एल्गा के अंदर आता है और आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट एल्गा का नाम सुना होगा जिसको हम लोग लैमिनेरिया कहते हैं, तो वो भी एक brownalga के अंदर आता है और ये एल्गा भी brownalga के अंदर आता है। अगर मैं फ्यूकस एल्गी की बात करूं तो ये काफ़ी शेप में काफ़ी बड़े होते हैं, क्योंकि जनरली जब हम एल्गी की बात करते हैं तो काफ़ी प्रिमिटिव बातें करते हैं कि काफ़ी प्रिमिटिव होते हैं, स्ट्रक्चर ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं, छोटे होते हैं। लेकिन ये दरअसल मल्टी सेलुलर एल्गा में भी आता है और साथ में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो हमें इसमें देखने को मिलता है वो ये देखने को मिलता है कि इनकी जो life cycle होती है वो हमें डिप्लॉन्टिक नेचर की देखने को मिलती है, जो एक काफ़ी बड़ी बात है कि इनकी life cycle जो होती है अपनी life cycle में टू एन स्टेज में इनकी प्लांट बॉडी हमें देखने को मिलती है। खैर उन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे आगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं फ्यूकस एल्गी के क्लासिफिकेशन सिस्टम के बारे में। अगर मैं फ्यूकस की बात करूं तो इसकी एक दो जेनरा नहीं, इनकी काफ़ी जेनरा हैं और इनकी हर जेनरा के अंदर जो है आपको डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स जो हैं वो देखने को मिल जाते हैं। जैसे आपके सामने ही कुछ फ्यूकस, आपके सामने अलग अलग तरीके के फ्यूकस है। जैसे अगर आप इस इसको ध्यान से देखिए तो इसके अंदर आपको बिल्कुल जो इनकी जो लीफ होती है वो बिल्कुल फ्लैट सी देखने को मिलती है, उसके ऊपर कोई एयर वैक्यूल्स वगैरह नहीं होते हैं। लेकिन वहीं पे मैं अगर कुछ अदर स्पेसीज की बात करूँ तो उसके अंदर आपको कहीं कहीं पे लीफ में एयर वैक्यूल्स वगैरह भी, एयर ब्लैडर्स वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं। वो सारी बात हो गई स्ट्रक्चर से रिलेटेड, जिसके बारे में अभी मैं और बातें आपको बताऊंगा। जो मेन फ्यूकस एल्गा के बारे में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है वो होती है इनकी life cycle, जिसके बारे में अभी वीडियो के आखिरी में आपको बताया जाएगा। तो सबसे पहले मैं इनके फाइलम की बात करता हूं तो ये फाइलम ऑन्क्रो ओक्रोफाइटा को बिलोंग करते हैं। ये seaweed में आते हैं, काफ़ी बड़े प्लांट होते हैं, इसलिए कई जगह पे इनको एज अ चारे की तरह, कैटल के खाने की तरह भी इस्तेमाल में लाया जाता है। क्लास की बात करें तो इसके क्लास फियोफाइसी होता है। ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर में फ्यूकेल्स जो है वो फॉलो होते हैं, फ्यूकेल्स में आते हैं। बेसिकली हम लोग देखते हैं कि एल्गी के जितने भी आपके फैमिली ऑर्डर्स होते हैं उनमें एल्स और, और जो क्लासेस होती हैं और फैमिली होती हैं उसमें सी वर्ड लास्ट में ज़रूर लगता है, क्योंकि यही वो हमारे सफिक्स हैं जो कि फैमिली और ऑर्डर्स में देखने को मिलते हैं रिस्पेक्टिवली। अगर वहीं पे बात करते हैं जीनस की, तो जीनस जो है इनका फ्यूकस, जो कि आप सब जानते हैं, और स्पेसीज जो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, बताया हुआ है ज़्यादातर, वो सीरेट स्पेसीज है जो कि ज़्यादातर पढ़ा जाता है। बाकी अदर स्पेसीज भी हैं, जो फ्यूकस की होती हैं, लेकिन ये जस्ट एक कॉमन स्पेसीज होती है जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हमें देखने को फ्यूकस में मिलती हैं। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूँ, जो वीडियो मैं आपके सामने बना रहा हूँ आप उसको फ्यूकस का किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसकी एक खास बात ये है, यहाँ पे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट मैं नोटिस करना चाहूँगा कि अगर पर्टिकुलर किसी जीनस का जो पर्टिकुलर कैरेक्टर है, जो लोग टीजीटी पीजीटी जैसे एग्जाम देने जाते हैं तो बड़े कंफ्यूज होते हैं, एक जेनरा को पढ़ लेते हैं और सोचते हैं कि वो जेनरा से वो पूरा का पूरा ग्रुप उनका सॉल्व हो जाएगा। देखिए ये बात तो सही है कि जब आप जेनरा पढ़ते हो तो ठीक है, पर जेनरा के साथ में वो कौन सी स्पेसीज है ये जानना जरूरी होता है, क्योंकि हर स्पेसीज जो होती है वो कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट एक कुछ एक्स्ट्रा लेवल फीचर लेकर के आती है। तो जब भी आप पढ़ाई करिए तो कंपेरेटिवली एक बार चेक कर लीजिए कि जो स्पेसीज आप पढ़ रहे हैं उसके कुछ स्पेशल फीचर क्या हैं। अगर वो स्पेशल फीचर आप पढ़ लेंगे तो वही क्वेश्चंस बनाता है एग्जाम के अंदर। यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। खैर चलिए अब हम बात करते हैं, ये बात है हाई लेवल में, मतलब जो एमएससी में है या फिर जो टच कर रहा है वो टीजीटी पीजीटी जैसे एग्जाम को, तो वहाँ पे। लेकिन जो लोग ऐसे नॉर्मली ग्रेजुएशन के लोग वीडियो देख रहे हैं वो बस वीडियो देखें और कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं फ्यूकस के स्ट्रक्चर के बारे में कि जो हमारा फ्यूकस है उसका स्ट्रक्चर हमें कैसा दिखाई देता है। तो पहली बात बता दूं तो ये ब्राउन कलर के होते हैं, लेकिन थोड़े से ओलिव ग्रीन जैसे दिखाई देते हैं। ओलिव ग्रीन मतलब थोड़े डार्क ग्रीन जैसे दिखाई देते हैं, जो स्ट्रक्चर्स आपको यहाँ पे विजिबल हो रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे जो स्ट्रक्चर लिया गया है, मैंने कहा नहीं कि ये जो स्ट्रक्चर है ये वो ये फ्यूकस की उन स्पेसीज का है जिसमें हमें एयर ब्लैडर्स दिखाई देते हैं। लुक एट this, यहाँ पे आपको कहीं कहीं पे एयर ब्लैडर्स भी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। बाकी इनकी जो लीफ जैसा स्ट्रक्चर होता है, जिन्हें हम लोग बेसिकली ब्लेड के नाम से आप जान सकते हो, और जो ये क्या होता है कि ये कैसे रहते हैं, ये किसी भी सरफेस पे जो है वो जुड़े रहते हैं, जिसको हम लोग होल्ड फास्ट कहते हैं। ये बेसिकली समुद्र तटों वगैरह पे जो होते हैं, मतलब जो समुद्र का जो किनारा होता है वहाँ पे जो होते हैं, ये बिल्कुल किसी ना किसी स्टोन वगैरह से जुड़े हुए होते हैं, होल्ड फास्ट के थ्रू चिपके हुए होते हैं, और अक्सर फ्लोटिंग वाटर में बहुत ही अच्छी तरीके से हमें ये देखने को मिल जाते हैं। अगर वहीं पे बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक और स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा होगा जिसका नाम रिसेप्टिकल्स रखा गया है। ये रिसेप्टिकल्स कुछ और नहीं, ये फ्यूकस का रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस में पार्टिसिपेट करता है। तो इनकी life cycle में अभी मैं आपको आगे रिसेप्टिकल्स के इंपॉर्टेंट के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे क्या होता है, जो फीमेल होती हैं उसमें रिसेप्टिकल्स होते हैं, कॉन्सेप्टिकल्स होते हैं आपके मेल में, जो इसको हम लोग बेसिकली एंथ्रीडियम वगैरह का भी नाम दे सकते हैं, जहाँ जिसमें आपके एंथ्रीडियम मौजूद होते हैं। तो वो सब बात मैं करूंगा आपसे भी life cycle के अंदर, लेकिन पहले जो है हम लोग प्रॉपर तरीके से स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा ये इनका एपेक्स पोर्शन होता है जो थोड़ा सा ओलिव ग्रीन कलर का आपको देखने को मिलता है, क्योंकि ये डिवाइडेबल सेल्स होती हैं, डिवाइड करती हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा ग्रीनी कलर में देखने को मिलता है।
जनरली फ्यूकस की अगर मैं बात करूं तो इसका जीनस brownalgae में आता है, तो ये Brown Algae के रूप में जाने जाते हैं। बेसिकली समुद्र के किनारे रॉकी सीहोर्स, मतलब जहां पे थोड़े चट्टान वगैरह होती हैं, वहां पे उस तरीके के समुद्र के किनारे पे ये मौजूद होती हैं। फ्यूकस जो होता है ये आपका लार्ज मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के रूप में जाना जाता है, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा होता है। भाई अगर मैं इसकी बात करूं इसके ग्रुप की, तो ये Algae में आ रहा है, मतलब Algae एक प्रिमिटिव प्लांट के रूप में जाना जाता है। लेकिन अगर मैं बात करूं फ्यूकस की तो ये अपने ग्रुप में काफ़ी एडवांस Algae के रूप में जाना जाएगा। इसीलिए इसके अंदर काफ़ी कैरेक्टर ऐसे हैं जो एडवांसमेंट को शो करते हैं, जैसे इनकी life cycle का डिप्लॉन्टिक होना, ये इन्हें थोड़ा एडवांस बनाता है अदर Algae के मुकाबले, लाइक क्लेमाइडोमोनास की अगर बात करते हैं तो। Most common relatively cool water में ये बेसिकली हमें देखने को मिलते हैं, मतलब वाटर कूल होना चाहिए। वेल अडॉप्टेड life cycle हमें इनकी देखने को मिलती है। Fucus belong to small group of eukaryotes who had a phylum of their own long ago, the Phaeophyta. Fucus is typically multicellular होते हैं, थ्री डिस्टिंक्ट ऑर्गन इसमें हमें देखने को मिलते हैं जो मैंने आपको बता दिया। नंबर वन यहाँ पे लिखा हुआ है होल्ड फास्ट, जो आपका सबस्ट्रेटम होता है जो नीचे के साइड में होता है, जिसे आप यहाँ पे इस टाइप बोल रहे हो, इससे बोल रहे हो, ये बेसिकली क्या काम करते हैं, ये रॉक से अटैच हो जाते हैं और वहीं पे ये मौजूद रहते हैं। यहाँ पे जो इनकी ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर होता है उस वो फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेशन करते हैं, ये सारे स्ट्रक्चर फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेशन करते हैं। और इन्हीं ब्लेड में यहाँ पे देखिए फ्लैटेंड स्टेम और ब्लेड, जो इनकी स्टेम होती है, ओके, जो इनकी स्टेम होती है हम लोग इसी को बेसिकली ब्लेड का नाम देते हैं। अगर वहीं पे बात करता हूं तो इस पे आपको फ्लैटेंड स्टेम और blades which help in carrying out photosynthesis and air bladder, जो इनके सरफेस पे एयर ब्लैडर होते हैं, इनके थैलस जैसे स्ट्रक्चर के ऊपर उसको हम लोग बेसिकली एयर ब्लैडर्स मौजूद होते हैं, जो इनको मतलब carrying the blade upward to water column, जो इन्हें वाटर के ऊपर रखने में मदद करते हैं। Through the process of photosynthesis काफ़ी ज़्यादा मदद मिल जाती है। तो ये कुछ स्ट्रक्चर्स हैं जो हमारे फ्यूकस में हमें देखने को मिलते हैं, तो आप इनको लिख लीजिएगा। ये आपकी क्या है, एयर ब्लैडर है। तो ये एयर ब्लैडर हमें कुछ स्पेसीज में देखने को मिलती हैं, कुछ कुछ स्पेसीज में ज़्यादा होती हैं, कुछ में कम होती हैं, ये स्पेसीज वाइज बदलते रहते हैं और यही चीज़ मैं आपको इसमें बताना चाह रहा था। तो ये हो गई रिलेटेड बात इस स्ट्रक्चर वगैरह से। बाकी अब हम बात करते हैं इसके मेन वीडियो कंटेंट के ऊपर, जिसका नाम है life cycle of Fucus के बारे में। अगर मैं फ्यूकस के life cycle की बात करता हूं, अगर मैं फ्यूकस के life cycle की बात करता हूं तो इनकी life cycle में हमें ध्यान क्या रखना है। देखिए बहुत सिंपल life cycle है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस आपको समझना यह है कि जो life cycle है उसमें डिप्लॉन्टिक और हेप्लॉन्टिक को बताइएगा, ठीक है, वो बेहद ज़रूरी होता है। तो आइए life cycle, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको एक थैलस स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है जिसको हमने टू एन लिखा हुआ है।
अब ये टू एन जो स्ट्रक्चर है, ज़ाहिर तौर पे ये एक मोनोसियस है। फ्यूकस मोनोसियस भी हो सकता है, फ्यूकस डायोसियस भी हो सकता है। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। ये मोनोसियस भी देखने को मिलते हैं आपको और ये आपको डायोसियस भी देखने को मिल जाते हैं। तो हमने जो यहाँ पे फ्यूकस लिया हुआ है वो मोनोसियस है, मतलब एक ही थैलस के ऊपर आपको मेल और फीमेल दोनों देखने को मिल जाते हैं। मेल के लिए जो यहाँ पे स्ट्रक्चर्स बताया गया है उसका नाम इन्होंने कॉन्सेप्टिकुलम रखा हुआ है, और वहीं पे अगर मैं फीमेल के लिए बात करता हूँ तो यहाँ पे उसका नाम रिसेप्टिकुलम रखा हुआ है। तो दो स्ट्रक्चर्स यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो इसी ब्लेड जैसे जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर ये मौजूद होते हैं किनारे साइड पे, ठीक है। तो फीमेल जो होता है वो रिसेप्टिकुलम होता है, क्योंकि वो रिसेप्ट मतलब एक्सेप्ट करता है किसी भी चीज को। और साथ में आपको इसमें कुछ डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पे आपको कुछ हेल्पिंग सेल देखने को मिलती है जो हमारे फीमेल के जो गैमेट्स वगैरह होते हैं या फीमेल के जो हमारे ऊगोनियम्स होता है उनको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। ये देखिए, ये जैसे ब्लू कलर वाला जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये ब्लू कलर का स्ट्रक्चर ही आपका ऊगोनियम है और इनको प्रोटेक्ट करने के लिए बगल बगल हाँ, जैसे पैराफाइसिस टाइप के कुछ स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं। ये स्ट्रक्चर फीमेल साइड भी आपको अभी टू एन दिखा रहा है, मेल भी टू एन दिखा रहा है, क्योंकि किससे आए हुए हैं, थैलस से आए हुए हैं, इसलिए इनका जेनेटिक मटेरियल अभी भी टू एन मतलब डिप्लॉयड होता है। अब देखिए मैंने दोनों को साथ लिया है, मेल वाला भी और फीमेल वाला भी। ध्यान से देखिए, अब अगर आप कॉन्सेप्टिकुलम को ध्यान से देखिए तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको छोटे-छोटे जो अंदर स्ट्रक्चर्स देखने को मिल रहे हैं, इस थैली के अंदर जो स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं, कॉन्सेप्टिकुलम के अंदर जो स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं, ये हमारे एंथ्रीडियम होते हैं। क्या होते हैं? एंथ्रीडियम। अब इन्हीं एंथ्रीडियम को हम लोग जूम करके देख रहे हैं तो इसके अंदर हमें एंथ्रीडियम देखने को मिला। अब चाहे आप मियोसिस यहां लिख दीजिए, वैसे मेरे हिसाब से आप मियोसिस यहीं लिखेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा सही होगा, ठीक है। चलिए ओके, ये रहा मेरा मियोसिस। अब यहां पे देखिए आप क्या हुआ, यहां पे देखिए मियोसिस हो गया, और मियोसिस होने के बाद, मियोसिस होने के बाद इसमें क्या हो गया, मेल गैमेट्स बन गए। मेल गैमेट्स में क्या होंगे, स्पर्म होंगे, ठीक है। तो ये मियोसिस हुआ यहाँ पे, मियोसिस होने के बाद ये क्या हो गए, ये हो गए हमारे हैप्लॉइड। क्या हो गए, ये हो गए हमारे हैप्लॉइड हो गए, ठीक। और हैप्लॉइड होने के बाद अब ये जो स्पर्म सेल है, ये जो स्पर्म सेल है ये मूव करके कहां चली गई, ये मूव करके चली गई आपकी एग के पास में, थ्रू वाटर। किसके थ्रू? वाटर के थ्रू। ये वाटर के थ्रू मूव करके कहां पे पहुंच गई, एग सेल के पास पहुंच गई। और एग सेल के पास पहुंचने के बाद इन्होंने इसको क्या कर दिया, फ्यूज कर दिया। क्या कर दिया, देखिए यहां पे क्या कर दिया, देखिए दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, फ्यूजन कर रहे हैं। देखिए ये एग है और ये क्या है, स्पर्म है। दोनों ने एक दूसरे को फ्यूज कर दिया और जब ये फ्यूजन हो गया तो फ्यूजन होने के बाद हमारा जाइगोट बन गया। अब डिटेल देखिए, जाइगोट तो टू एन बन गया, लेकिन अगर कोई दूसरा एल्गा होता, जैसे हम लोग अगर हैप्लॉन्टिक पढ़ते थे तो टू एन में क्या हो जाता है, मियोसिस डिवीजन, लेकिन इसमें हमें कोई मियोसिस डिवीजन देखने को नहीं मिली। इसका मतलब ये है कि ये टू एन ही अब एम्ब्रियो बनाना शुरू करेगा और एम्ब्रियो डेवलप करके क्या बना लेगा, नया थैलस बना लेगा। तो ये हमारा एम्ब्रियो है, किसका, फ्यूकस का। तो ये फ्यूकस का एम्ब्रियो है जिसमें ये वाला स्ट्रक्चर ये बनाएगा और ये आपके ब्लेड बन जाएंगे और नीचे वाले राइजोइड्स जैसे स्ट्रक्चर या होल्ड फास्ट बन जाएगा। तो ये पूरा जो कंप्लीट आपने life cycle को देखा, आप इस बात को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ लीजिए। फिर से मैं एक बार आपके सामने इस life cycle को एक्सप्लेन कर दे रहा हूं, तो बहुत ही ध्यान से आप life cycle को देखेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले देखिए मैंने आपको क्या बताया, देखिए सबसे पहले life cycle की तरफ अगर हम लोग नजर डालें तो सबसे पहले देखिए हमारे पास में एक थैलस मौजूद है। क्या मौजूद है? एक थैलस मौजूद है। जो थैलस होता है वो हमारा टू एन होता है और ये एक मोनोसियस life cycle है, मतलब ये एक मोनोसियस थैलस है जिसमें मेल और फीमेल दोनों एक ही थैलस पे मौजूद होते हैं। ठीक, कहां मौजूद होते हैं वो मैंने अभी स्ट्रक्चर में आपको बता दिया। यहां पे थैलस के ऊपर जो रिसेप्टिकुलम होते हैं वो हमारे फीमेल गैमेट्स को बनाएंगे, ऊगोनियम बनाएंगे, और जो कॉन्सेप्ट, अ, कॉन्सेप्टिकुलम होते हैं ये हमारे मेल के लिए काम करते हैं, ये एंथ्रीडियम को स्टोर करते हैं, मतलब इनके अंदर हमें एंथ्रीडियम देखने को मिलता है। दोनों एक ही प्लांट बॉडी पे हैं इसलिए साथ साथ चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए फीमेल जो है वो आगे जो फीमेल के अंदर जो ब्लू कलर का आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है यही हमारा ऊगोनियम होता है, और इनके अगल बगल जो पैराफाइसिस जैसी सेल दिखाई दे रही हैं ये इनको प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। अब देखिए यहां पे मैंने ऊगोनियम को जूम कर दिया, यहां मियोसिस को काट दीजिएगा। यहां पे देखिए हमने ऊगोनियम को जो है क्या कर दिया, ऊगोनियम को जूम किया तो देखा कि इसके अंदर मियोसिस डिवीजन होता है और मियोसिस डिवीजन होने के बाद यहां पे हमें एग सेल मिल जाती है। वहीं पे अगर मैं मेल की बात करूं तो मेल के अंदर हम देखते हैं कि मेल के अंदर हमारा जो एंथ्रीडियम होता है, मेल के अंदर जो हमारा एंथ्रीडियम होता है वो आगे जाकर के डेवलप करता है और ये एंथ्रीडियम में आगे जाकर के मियोसिस होता है और मियोसिस होने के बाद जो मेल गैमेट्स होते हैं वो बन जाते हैं। मेल गैमेट्स को हम लोग स्पर्म बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ये कैसे हो गया हैप्लॉइड, ये भी हैप्लॉइड और एग भी हैप्लॉइड, दोनों स्पर्म और एग आपस में फ्यूज करते हैं। यहाँ पे देखिए दोनों आपस में फ्यूज करते हैं, फ्यूज करने के बाद जाइगोट बना लेते हैं और यही जो जाइगोट होता है वो अब डिवाइड नहीं करेगा, ये डिप्लॉयड ही एम्ब्रियो बनाना शुरू कर देगा और एम्ब्रियो के बाद ये दोबारा से थैलस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये रहा आपका life cycle of Fucus. आशा है आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.